दोस्तों RCB की हार के बाद इंजड हुए फापडू पैलेसिस से मैदान पर मिलने पहुची अनुश्का शर्मा ने किया कुछ ऐसा है कि उनके साथ खड़े कोहली भी शोक रह गए जी हाँ दोस्तों आपको बता दें चिन्ना स्वामी में कल चेनई सुपर किंग्स और रोयल चेलेंजस बैंग्दू के बीच बहदी रोमान्चिक मुकाबला खेला गया जिसमें चेनई की दिये गए 227 रनों की स्कोर का पीछा करने उतरी आरसीबी की टीम अंती मोवर तक 218 रन नहीं बना पाई और 8 रनों से उन्हें हार का सामना करना पड़ा इस मुकाबले में फाबडू पैलेसिस ने शांदार 33 गेंदों में 62 रनों की कपतानी पारी खेली अलाएंकि इस मुकाबले में पैलेसिस पूरी तरह फिट नहीं थे इसके बावजूद भी उन्होंने अपनी टीम को जिताने के लिए हार नहीं मानी जिसके बाद विराट कोली की पतनी अनुष्का शर्मा फाबडू पैलेसिस से मिलने पहुंच जाती है मैदान में और उनसे इंजरी को लेकर बात करती भी नजराती है जिनकी तस्वीरे अब खुब वाइरल हो रही है दोस्तों कि RC भी अपकी बार IPL की चेंपियन बन पाएगी कमेंट वोक्स में अपनी राई जरू लिखिएगा